Friends, welcome to exam Guru ji. आज के इस वीडियो में हम आपके लिए तीन चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं। तीन चैप्टर के टोटल जो क्वेश्चन बनते हैं वो सेवेंटी क्वेश्चन बनेंगे। ये हमारा फोर्थ पार्ट है irrigation का। अगर आपने तीन पार्ट नहीं देखे हैं तो वीडियो में आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं उनको भी। चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। तो क्वेश्चन देखिए, the thickness of gravel packing. Thickness पूछ रहा है कि इसकी ग्रेवल पैकिंग की जो आप प्रोवाइड करते हैं किसमें, ग्रेवल पैक ट्यूब जो होता है, ग्रेवल पैक ट्यूब होता है एक, उसमें आप ग्रेवल की पैकिंग प्रोवाइड करते हैं, उसकी थिकनेस जो होती है वो कितनी होती है। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो ग्रेवल पैकिंग की जो थिकनेस होती है वो दस से लेकर बीस सेंटीमीटर होती है। इस ऑप्शन में हमारा आंसर ये हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the value of depression head respect to critical depression head. Value जो होती है डिप्रेशन हेड की with respect to critical depression head वो कितनी होती है। चार ऑप्शन यहाँ पे प्रोवाइडेड हैं तो वो एक बटे तीन होती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए भी आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, perched aquifer is found within and. Perched जो एक्वाफर होता है वो आपको देखने को मिलता है, पाई जाती है, किसमें पाई जाती है, तो वो पाई जाती है अनकन्फाइंड एक्वाफर जो होता है, इसमें ही आपको परचेड एक्वाफर जो होता है वो देखने को मिलता है। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when an aquifer is confined on its upper and under surface by impervious rock formation in term as. वैसे इन नहीं, यहाँ पे इज टर्म होना था, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेकन है। इज टर्म एज, उसको आप क्या बोलते हैं, तो हम उसको कन्फाइंड एक्वाफर बोलते हैं। ये इसकी डेफिनेशन आपको याद करनी पड़ेगी, यहाँ पे कोई वो नहीं है कि भाई कोई फॉर्मूला आपको लगाना है। अगला क्वेश्चन देखिए, the incrustation of the well pipe can not be reduce by. Incrustation जो होता है वेल पाइप का, उसको आप रिड्यूस नहीं कर सकते बाय, कैसे रिड्यूस नहीं कर सकते हैं, by adding by adding calcium carbonate. Calcium carbonate को कम करके आप रिड्यूस नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ऐड कर करके आप रिड्यूस नहीं कर सकते हैं इनक्रस्टेशन जो होता है पाइप वेल का, बाकी इन तीनों मेथड से आप कर सकते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, the geological formation which contains and easily yield water to our tube well is called an. Geological formation जो होती है जिसने कंटेन किया होता है easily yield water to our tube well is called and aquifer, उसको हम एक्वाफर बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not type of tubewell. इन चारों में से कौन सा ट्यूबवेल का टाइप नहीं है वो हमें बताना है। तो इसमें से जो ट्यूबवेल का पार्ट नहीं है वो शैंकेन नहीं है, बाकी ये तीनों ट्यूबवेल के पार्ट है, टाइप हैं। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, which of the following statement is incorrect about gravity conduit. Gravity conduit के अकॉर्डिंग यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट गलत है? ग्रेविटी कंड्यूट जो होता है उसके अकॉर्डिंग जो गलत स्टेटमेंट प्रोवाइड की गई है वो है option A, gravity conduit can be laid as desire by existing topography of the area. ये गलत है, बाकी ये तीनों जो है वो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दी गई है, नॉट इनकरेक्ट, ये गलत है ऑप्शन ए, बाकी ये तीनों सही है, इसको आप याद रख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Abyssinian tube well is special type of strainer tube well in which the diameter of the well pipe is kept equal to. Abyssinian tube well जो होता है बोल रहा है कि एक स्पेशल टाइप का भाई स्ट्रेनर ट्यूबवेल होता है, इन विच क्या होता है डायमीटर जो होता है वेल पाइप का वो आप कितना रखते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो स्ट्रेनर का जो डायमीटर रखते हैं 3.8 सेंटीमीटर रखते हैं, एंड जो स्ट्रेनर होता है उसकी जो लेंथ होती है वो भी आपको पता होनी चाहिए, डेढ़ सौ से ले सॉरी सौ से लेकर डेढ़ सौ सेंटीमीटर लेंथ भी होनी चाहिए स्ट्रेनर की। ऑप्शन डायमीटर के लिए 3.8 सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, greater skin friction. Greater skin friction जो होता है वो क्या होता है? जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। तो ग्रेटर स्किन फ्रिक्शन जो होता है retard the sinking of well, एक कुएं को सने से रोकता है, retard the sinking of well. अगला क्वेश्चन देखिए, number of filtration wells are connected through porous pipe to a sump well known as. Number of filtration wells, number of filtration well जो कनेक्टेड थ्रू किसके थ्रू, पोरस पाइप के through to a sump well, एक सम वेल होता है उसको आप क्या बोलते हैं, ओपन वेल, स्प्रिंग, रेनी कुआँ या फिर जैक बॉल। हम उसको जैक बॉल बोलते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the level of underground water is called as, level of underground water is called as, उसको हम क्या बोलते हैं, level of underground water is underground water level, level level of underground water is also called underground water level. Option B answer बन जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in case of unconfined aquifer specific yield is, in case of unconfined aquifer specific yield जो होता है वो क्या होती है? तो वो होती है लेस देन पोरोसिटी, पोरोसिटी से कम होती है। ऑप्शन ए हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, water present in artesian aquifer is called. Artesian aquifer जो होता है उसमें जो वाटर प्रेजेंट होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर होता है। बी हमारा आंसर बन जाएगा। The discharge per unit draw down at a well is known as, discharge जो होता है per unit draw down at a well is known as, उसको हम स्पेसिफिक कैपेसिटी बोलते हैं। स्पेसिफिक कैपेसिटी इस क्वेश्चन में हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when there is an increase in atmospheric pressure, क्या हो रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है इंक्रीज हो रहा है, तो water table in a well in a aquifer unconfined aquifer तो वो कम होता है। अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो बढ़ेगा तो वाटर लेवल जो होता है वेल में वो डिक्रीज होता है अनकन्फाइंड एक्वाफर जो होता है उसमें। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यील्ड ऑफ वेल, यील्ड जो होती है वह वेल जो होता है वो किस पर डिपेंड करती है? तो परमेबिलिटी ऑफ सॉइल इस पर डिपेंड करेगी, एरिया ऑफ एक्वाफर जो होती है ओपनिंग इन वेल इस पर डिपेंड करेगी, एक्चुअल फ्लो वेलोसिटी जो होती है इस पर डिपेंड करती है। So all option are correct. D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, in one dimensional flow in an unconfined aquifer between two water bodies when recharge the flow table profile. तो वाटर टेबल प्रोफाइल जो होती है वो पैराबोलिक होती है, part of parabolic. Option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Specific capacity of an open well is higher for which of the following soil type. किस तरह के सॉइल के लिए जो स्पेसिफिक कैपेसिटी होती है ओपन वेल की वो हायर होती है? सो, वो होता है soil coarse sand. Coarse sand इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the minimum horizontal distance for locating a privy pit from a well और hand pump. Minimum horizontal distance जो होती है जिससे आप प्राइवी पिट जो होती है उसका पता, उसकी लोकेशन का पता लगा सकते हैं फ्रॉम ए वेल और हैंड पंप, वो होती है थर्टी मीटर। ऑप्शन ए हमारा आंसर बन, बन जाएगा। A well, deep well Deep well होता है, क्या होता है? डीप वेल जो होता है वो क्या होता है? Always deeper than a shallow well, always deeper than यानी शैलो वेल से हमेशा गहरा होता है। Has more discharge than shallow well, more discharge होता है। तो दोनों ही हमारे ये करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ए एंड बी इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर बन जाएंगे। Infiltration rate is always, infiltration rate जो होता है वो हमेशा क्या होता है? वो हमेशा इक्वल और लेस देन होता है इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी से। इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो होती है उससे कम या फिर उसके बराबर ही होता है इनफिल्ट्रेशन रेट जो होता है। सी हमारा आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, yield of well will be dash, यहाँ पे डैश होगा। Yield of well will be dash if the permeability of soil is more, तो क्या होगा? तो वो भी मोर ही होती है। अगर यील्ड ऑफ वेल जो है वो ज़्यादा है तो परमेबिलिटी ऑफ सॉइल वो भी ज़्यादा ही होगी। सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a well if the water table is below the ground level but it above the local water table then कौन सा वेल होगा? In a well if the water level is below the ground level but it above the लो, किसके ऊपर है? लोकल वाटर टेबल के ऊपर है, तो वो कौन सा वेल होगा? तो वो आर्टेशियन वेल होगा। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। इनफिल्ट्रेशन is, infiltration जो होता है वो क्या होता है? Movement of water through soil. Infiltration जो होता है पानी का मूवमेंट होता है सॉइल के थ्रू। ऑप्शन ए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, due to decrease in pressure, pressure जो है हमारा कम हो रहा है तो water table in well penetrating a confined aquifer will be, तो वो क्या होगा? बढ़ेगा। प्रेशर कम होगा तो वाटर टेबल जो होता है वो बढ़ता है। इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी जो होती है, infiltration capacity is, infiltration capacity जो होती है changes with both time and location, समय और स्थान जो होता है उसके साथ वो बदलती है। अगला क्वेश्चन देखिए, yield of slotted tube well as compare to yield of strainer tube well is, yield जो होता है स्लोट, स्लोटेड ट्यूब वेल का, अगर आप उसको कंपेयर करते हैं किसके यील्ड से, स्ट्रेनर ट्यूब वेल के यील्ड से, तो क्या होगा? तो वो कम होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Shrouding is provided in, shrouding जो होता है वो आप प्रोवाइड करते हैं किसमें, जो स्लोटर टाइप का ट्यूबवेल होता है उसमें ही आप श्राउंडिंग प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an artesian aquifer is the one where, आर्टेशियन जो एक्वाफर होता है वो एक ऐसा होता है जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर ये होता है कि water is under pressure between two impervious strata. Impervious strata के बीच में जो प्रेशर होता है, पानी जो होता है वो अंडर प्रेशर होता है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला भी सेम वैसा ही क्वेश्चन है, in confined aquifer one of the following condition occur, तो यही हमारा इस क्वेश्चन के लिए भी आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in lift irrigation the flow is. Lift irrigation में फ्लो जो होता है वो क्या होता है? लिफ्ट irrigation में फ्लो जो होता है from lower level to higher level होता है, निचले तल से ऊपर के तल पर होता है फ्लो जो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, a series of well were dug in a confined aquifer, the surface obtained by connecting the static water level would be called as. उसको हम पीजोमेट्रिक सरफेस बोलते हैं। पीजोमेट्रिक सरफेस हमारा आंसर हो जाएगा। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। सो, मैंने आपको बताया था कि हम तीन चैप्टर जो है उसको डिस्कस करने वाले हैं। ये जो क्वेश्चन आप स्टार्ट हो रहे हैं ये फ्लो irrigation से स्टार्ट होंगे। फ्लो irrigation तीन चैप्टर हम डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, canal aligned on the natural watershed line is called. एक कैनाल है जिसको आप अलाइड कर रहे हैं नेचुरल वाटरशेड लाइन के ऊपर is called, उसको आप क्या बोलते हैं, वाटरशेड कैनाल बोलते हैं। वाटरशेड कैनाल जो होती है उसको अलाइन किया जाता है on the natural watershed line के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक canal design to design to irrigate throughout the year. एक ऐसी कैनाल जिसको डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो आपके खेतों वगैरह को पानी दे सके पूरा साल, वो कौन सी कैनाल होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उसको आप क्या बोलते हैं, परमानेंट कैनाल उसको हम बोलते हैं, या फिर जो प्रेनेशियल कैनाल होती है। अगर नॉन यहाँ पे नॉन लिखा है, अगर ये ऑप्शन में होता तो आपका ये आंसर होना था। इसको आप परमानेंट कैनाल भी बोल सकते हैं। सो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, canal taking off from ice fed perennial river are known as. उसको हम पेरेनियल कैनाल ही बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Flow irrigation is done for, flow, flow irrigation जो होती है वो किसके लिए की जाती है? Flow irrigation is done for canals. Flow irrigation जो होती है वो कैनाल्स के लिए ही की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the most effective farming method for returning material mineral to the soil. The most effective जो फार्मिंग होती है, मेथड जो होता है for returning mineral to soil is. तो जो मिनरल होते हैं उनको आपको क्या करना है, मिट्टी में लौटाने के लिए जो प्रोसेस मेथड यूज किया जाता है वो कौन सा होता है, तो वो फसल चक्र जो होता है वो यूज किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। फसल चक्र के बारे में हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि भाई ये जो होता है कि आप एक फसल के बाद दूसरी फसल, दूसरी फसल के बाद तीसरी फसल जो है लगातार कंटिन्यू पैदा कर रहे हैं, तो उसको आप क्रॉप रोटेशन बोलते हैं या फिर क्रॉप फसल चक्र आप उसको बोल सकते हैं। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। सो, यहाँ पर हमारे Canal Regulator Work जो होते हैं उसके क्वेश्चन जो है शुरू होते हैं। अब यहाँ पे 40 से लेकर 70 यानी कि अप्रोक्सीमेट 30 क्वेश्चन जो है वो आपको Canal Regulator Work से देखने को मिलेंगे। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, temporary spur are also called. Temporary spur जो होता है उसको आप बंद या फिर बंड्स भी बोल सकते हैं। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। टेम्परेरी बंड्स जो होता है ये जो होता है आपकी जो अर्थ सरफेस होता है उसके ऊपर ये बनाया जाता है ताकि जो पानी का जो डिस्चार्ज होता है उसको थोड़ा सा कम किया जा सके। कम करने का मीनिंग यही होता है कि भाई आपकी जो खेत वगैरह होता है उसको अच्छी तरह से पानी जो है वो मिल सके, तो इसलिए ये बंड्स बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, in ogee shaped spillway the discharge is proportional to. Ogee shape का जो स्पिलवे होता है वहाँ पर डिस्चार्ज जो होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, तो वो डिस्चार्ज जो होता है one raise to power one point five इसके प्रोपोर्शनल होता है। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Pocket is a part of, pocket किसका एक भाग होता है? सो पॉकेट एक जो होता है डिवर्जन हेड जो होती है उसका एक पार्ट होता है। पॉकेट का ये काम होता है कि जो सिल्ट वगैरह होती है उसको स्टोर करना, उसका जमाव करना, यही काम होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the canal which carry water only in rainy season. एक ऐसी कैनाल जो होती है जो सिर्फ उसके अंदर पानी जो होता है वो सिर्फ बारिश के दिनों में ही होता है, तो वो इनंडेशन कैनाल होती है। इनंडेशन कैनाल जो होती है सैलाब नहर आप उसको बोल सकते हैं। लेकिन ये परमानेंट कैनाल या फिर पेरेनियल कैनाल जो होती है यहाँ पर आपको थ्रू आउट ईयर पानी देखने को मिलता है। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which type of well may be used when drop height is more than 1.5 metre. Which type of well, wall, wall दिखा है, वॉल, हाँ वॉल ही है वैसे, दीवार may be used when the drop height is more than, जो हाइट जो होती है 1.5 मीटर से ज़्यादा होती है तो वो दीवार होती है वेफल दीवार। वेफल दीवार जो होती है उसकी हाइट जो होती है 1.5 से मीटर से ज़्यादा ही होती है, ड्रॉप जो होता है पानी का। अगला क्वेश्चन देखिए, a structure at the head of water course that is used to release water from a canal is called as, उसको आप क्या बोलते हैं? Structure at the head of water course that is used to release water from a canal is called as, उसको आप बोलते हैं आउटलेट। आउटलेट, पानी निकालना है तो वे आउटलेट। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the ratio of rate of change of outlet discharge to the rate of change of discharge of the parent channel is known as, उसके रेशियो को आप फ्लेक्सिबिलिटी बोलते हैं। Flexibility is the correct answer बन जाएगा। Cross regulator in main canal is provided to, cross regulator main canal में प्रोवाइड किया जाता है टू, क्यों प्रोवाइड किया जाता है? तो वो प्रोवाइड किया जाता है increase the water head upstream when a main canal is running with low supply. Increase water head upward when a main canal is running with low supply. Main canal जो होती है उसके पास बहुत ही कम सप्लाई होती है, तब क्रॉस रेगुलेटर जो होता है वो मेन कैनाल में प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, purpose of cross regulator in a canal is, purpose जो होता है क्रॉस रेगुलेटर का वो क्या होता है? तो अभी हमने डिस्कस किया था head of the water of adequate supply in a off taking canal is, off taking canal जो होती है उसमें पानी जो होता है हेड अप करने के लिए आप यूज करते हैं। अब गलत ऑप्शन हमें इस यहाँ पर चूज करना है कि कौन सा गलत ऑप्शन दिया गया है। In a perennial canal water flow throughout year, बिल्कुल सही है। प्रोडक्टिव कैनाल जो होती है revenue from water is expected. Productive canal जो होती है, देखिए प्रोडक्ट, प्रोडक्टिव कैनाल जो होती है वहाँ से हम ये उम्मीद करते हैं कि भाई पानी से कुछ ना कुछ रेवेन्यू आएगा, पैसा आएगा, बिल्कुल सही बात है। इन ए प्रोटेक्टिव, प्रोटेक्ट करने वाली canal revenue from water is not expected. Protective जो होती है, जो प्रोटेक्शन के लिए होती है, तो यहाँ पे हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि भाई यहाँ से कुछ ना कुछ आएगा, तो बिल्कुल सही बात है। Main canal irrigate the field directly, main canal कभी भी इरिगेशन को पानी नहीं देती है, बिल्कुल गलत बात है। तो इसके लिए सब कैनाल जो होती है वो बनाई जा सकती है। ऑप्शन डी गलत है, बाकी सारे सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the construction irrigation work regulating the supply of irrigation water is called. Construction irrigation work जो होता है उसमें regulating the supply of irrigation work is called as, तो उसको कहा, क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है रेगुलेटर। रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटर ही कहा जाएगा। ऑप्शन ये आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, main part of regulation work are. Main part जो होता है रेगुलेशन वर्क का वो क्या होता है? Main part of regulation work is cross fall होता है, हेड रेगुलेटर होता है, क्रॉस रेगुलेटर होता है। So all option are correct. ये सारे ही मेन रेगुलेशन वर्क के पार्ट होते हैं, भाग होते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, canal outlet are also called. Canal का आउटलेट जो होता है उसका एक और नाम है, वो है कैनाल मॉड्यूल। कैनाल मॉड्यूल इसका नाम है कैनाल आउटलेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a drop in canal bed is generally provided. Drop जो होता है कैनाल बेड में वो प्रोवाइड किया जाता है इफ क्या होगा, ground slope exceed design bed slope से, तब आप ड्रॉप जो होता है कैनाल बेड में प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर ग्राउंड का स्लोप जो है वो बढ़ जाए डिज़ाइन बेड स्लोप से, तब आप ड्रॉप को प्रोवाइड कर सकते हैं कैनाल बेड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the canal which is not suppose to do any direct irrigation. तो मेन कैनाल जो होती है एक ऐसी कैनाल होती है वो डायरेक्टली खेतों को कभी भी पानी नहीं देती है। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following hydraulic jumps usually develop in barrage and canal head regulator. Which of the following hydraulic jump usually develop in barrage and canal head regulator में। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमारा जो आंसर रहेगा बीक एंड ऑक्सीलेटर टाइप का जो होता है वो हाइड्रोलिक जंप यूज किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। Vertical drop fall is satisfactory for a height up to. So vertical drop fall जो होता है वो डेढ़ मीटर की हाइट तक के लिए सेटिस्फाई होता है, संतोषजनक होता है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, dash is use to remove surplus water. Dash इन चारों में से डैश है एक जिसको आप यूज करते हैं ताकि वो रिमूव कर सके सरप्लस वाटर जो from an irrigation channel into a natural stream, तो वो होता है कैनाल ईस्केप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, and outlet is said to be proportional if its flexibility is. And outlet is said to be proportional if उसकी फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है वो एक के बराबर होगी, तब इक्वल टू एक के बराबर, unity. Outlet discharge factor is duty at the head of. Outlet discharge factor जो होता है is the duty at the head of.
तो उसको वाटर कोर्स हम बोलते हैं, water course. A groin with a curved head is known as, groin with a curved head is known as hockey groin, hockey groin आप उसको बोलते हैं। Deflecting groin in a river is, deflecting groin जो होता है रिवर में वो क्या होता है, डिफ्लेक्टिंग ग्रोइन तो वो परपेंडिकुलर टू द बैंक होता है, तट के परपेंडिकुलर होता है। ऑप्शन सी आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if there are two canal taking off from a river then there will be, यदि एक जो नदी है वहाँ से दो नहरें निकलती है तब वहाँ पर होगा क्या होगा वहाँ पर। If there are two canals taking off from the river then there will be there will be two divide wall and two under sluice way. वहाँ पर दो डिवाइड दीवारें होंगी एंड दो अंडर स्लूज वे भी होंगे। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है repelling groin in a river. Repelling groin जो होता है रिवर में वो होता है क्या होता है? सो रिपेलिंग ग्रोइन जो होता है, जो नदी होती है उसका जो किनारा होता है वहाँ से 60 से 80 डिग्री पर रखा जाता है। तो यहाँ पर कोई भी आंसर वो नहीं दिया गया, इसलिए none of the above is correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, and attractive groin in a river is, attractive groin जो होता है रिवर में वो क्या होता है? तो inclined toward downward at 30 degree, option C B answer हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, the adjustable proportional module is, adjustable proportional module is वो क्या होता है? तो वो सेमी मॉड्यूल आउटलेट होता है, semi module outlet, option B हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, flood water of river are sometime diverted through canal called. Flood water of river जो होता है are sometime diverted through canal called, उसको हम क्या बोलते हैं? जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि नदियों के बाढ़ का पानी कभी-कभी दूसरी नहरों में डाल दिया जाता है, तो वो होता है सैलाब नहर, इंडंडेशन कैनाल। तो यहाँ पर आपको रेनी सीजन में ही पानी देखने को मिलता है, हम पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट क्वेश्चन 65 क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।